Hello friends, Jagran Josh dot com के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सैयद सौबान। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आज के Current Affairs से क्या कुछ सवाल बनाए जा सकते हैं, उनके सही जवाब क्या होंगे और साथ ही साथ उनसे रिलेटेड कुछ की फैक्ट्स के बारे में भी बात करेंगे। साथ ही साथ इस वीडियो के एंड में आपको एक सवाल देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
कर्नाटक के किस प्रसिद्ध संस्कृत विद्वान और कन्नड़ कवि का चौरासी वर्ष की आयु में उडुपी में निधन हो गया? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए बनंजय गोविंदाचार्य। कर्नाटक के प्रसिद्ध संस्कृत विद्वान और कन्नड़ कवि बनंजय गोविंदाचार्य का चौरासी वर्ष की आयु में उडुपी में निधन हुआ। उडुपी बेंगलोर से लगभग 400 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। 3 अगस्त 1936 को जन्मे गोविंदाचार्य वेद भाष्य, उपनिषद भाष्य, महाभारत और रामायण जैसे महाकाव्यों और पुराणों के ज्ञान में पारंगत थे। उन्होंने अपने नाम से करीब 150 पुस्तकें और संस्कृत व्याकरण के करीब 4000 पृष्ठ लिखे थे। अब बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। हाल ही में किस देश की सेना ने सेना अध्यक्ष जनरल एम एम नरवणे को गार्ड ऑफ ऑनर सम्मान से सम्मानित किया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी सऊदी अरब। तो सऊदी अरब की सेना ने सेना अध्यक्ष जनरल एम एम नरवणे को गार्ड ऑफ ऑनर सम्मान से सम्मानित किया है। किसी भारतीय सेना प्रमुख की सऊदी अरब और यूएई की पहली यात्रा है और सऊदी अरब दुनिया का सबसे बड़ा तेल निर्यातक देश है, ये सभी आप जानते हैं। और खाड़ी क्षेत्र में वो भारत के लिए एक महत्वपूर्ण देश है और सऊदी अरब ऊर्जा का भी एक प्रमुख स्रोत है और भारत कच्चे तेल की आवश्यकता का लगभग अट्ठारह प्रतिशत एटीन परसेंट वहीं से इंपोर्ट करता है। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी सूचना आप सभी के लिए।
हमारी वेबसाइट JagranJosh डॉट कॉम पर अगर आप Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आपको अपने ब्राउजर में टाइप करना है W W W dot Jagran Josh dot com, जिसके बाद आपको हमारी वेबसाइट का होम पेज नजर आएगा। इसके बाद आपको Current Affairs के टैब पर जाना है। ड्रॉप डाउन में आपको मंथ वाइज Current Affairs मिल जाएंगे, जहां आप मंथ के हिसाब से Current Affairs पढ़ सकते हैं। जब आप Current Affairs टैब पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से पेज नजर आएगा। अगर आप कैटेगरी वाइज Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी कैटेगरी चूज कर सकते हैं, जिसमें latest, national, international, sports, technology और इकोनॉमी जैसी कैटेगरीज मौजूद हैं।
अब बढ़ते हैं दोस्तों अपने अगले सवाल की तरफ। किस देश ने फाइजर कोरोना वैक्सीन को आपातकालीन इस्तेमाल को मंजूरी दे दी है। आप सभी जानते हैं कि जो वैक्सीन है फाइज़र, उसके आपातकालीन इस्तेमाल को किस देश ने मंजूरी दी है? तो इसका सही जवाब है अमेरिका। तो अमेरिका ने फाइज़र कोरोना वैक्सीन को आपातकालीन इस्तेमाल को उसके मंजूरी दे दी है। फाइज़र वैक्सीन को ब्रिटेन, कनाडा, बहरीन और सऊदी अरब ने पहले ही मंजूरी दे दी है। ब्रिटेन पहला देश है जिसने फाइज़र द्वारा विकसित जो कोविड वैक्सीन के इस्तेमाल को मंजूरी दी थी और ब्रिटेन के दवा नियामक ने फाइज़र को फिलहाल इस वैक्सीन के आपातकालीन उपयोग के लिए एक अस्थायी मंजूरी दी है। अब बढ़ते हैं दोस्तों अपने अगले सवाल की तरफ। सवाल है, कोरोना वायरस के कारण लगाए गए लॉकडाउन की वजह से इस साल कार्बन डाइऑक्साइड के वैश्विक उत्सर्जन में निम्न में से कितने प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई है? इसका सही जवाब है सात परसेंट, ऑप्शन सी। तो सेवन परसेंट का रिडक्शन हुआ है कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि सी ओ टू के वैश्विक उत्सर्जन में। तो आपको ये यहाँ पर बता दें कि journal earth system science data में एक प्रकाशित अध्ययन के मुताबिक जो उत्सर्जन पर नज़र रखने वाले एक दर्जन वैज्ञानिकों के आधिकारिक समूह ग्लोबल कार्बन प्रोजेक्ट ने गणना की है कि 2020 में विश्व में 34 अरब मैट्रिक टन कार्बन डाइऑक्साइड का हवा में उत्सर्जन होगा। ये 2019 की तुलना में कम है, जब तक जबकि अगर देखें तो 36.4 अरब मैट्रिक टन कार्बन डाइऑक्साइड का हवा उत्सर्जन हुआ था 2019 में। और ये क्यों हुआ है? तो कोरोना वायरस के कारण लगाए गए लॉकडाउन की वजह से इस साल कार्बन डाइऑक्साइड के वैश्विक उत्सर्जन में जो है कमी आई है। और ये एक मेन कारण माना जा रहा है कि जब सब चीज़ें थमी हुई थी तो कई सारे जो गैसेस थे उनका जो उत्सर्जन था उसमें भी कमी आई थी। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड में इस रिपोर्ट जो मैंने अभी आपको बताया है उस रिपोर्ट के हिसाब से सात प्रतिशत कमी आई है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। हाल ही में किस राज्य सरकार ने सचिवालय एवं सरकारी कर्मचारियों को टी शर्ट एवं जीन्स पहनकर दफ्तर में आने पर रोक लगा दी है? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र सरकार ने सचिवालय एवं सरकारी कर्मचारियों को टी शर्ट और जीन्स पहनकर दफ्तर में आने पर रोक लगा दी है और कर्मचारियों को प्रोफेशनल दिखने के लिए फॉर्मल कपड़े पहनने का आदेश दिया गया है। आपको बता दें कि इससे पहले भी कुछ राज्यों में कर्मचारियों को जीन्स टी शर्ट ना पहनने के आदेश दिए जा चुके हैं। साल 2018 में राजस्थान सरकार ने भी ऐसा ही आदेश जारी किया था। अब बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। डाबर इंडिया लिमिटेड ने किस बॉलीवुड स्टार को डाबर च्यवनप्राश का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? इसका सही जवाब है अक्षय कुमार, ऑप्शन ए। तो डाबर इंडिया लिमिटेड आप सभी जानते हैं, आप लोग बहुत सारे इसके प्रोडक्ट्स भी इस्तेमाल करते होंगे। तो बॉलीवुड स्टार अक्षय कुमार को डाबर च्यवनप्राश का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। अक्षय के साथ इसका कैंपेन भी शुरू कर दिया गया है। डाबर के मुख्य कार्यकारी अधिकारी मोहित मल्होत्रा ने कहा कि मौजूदा दौर में अधिक इम्यूनिटी की ज़रूरत है। वहीं अक्षय जो है वो स्वास्थ्य और फिटनेस के प्रतीक माने जाते हैं प्रदेश में। इसके मद्देनज़र अक्षय को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है डाबर च्यवनप्राश का। अब दोस्तों उस सवाल का जवाब जिसका जवाब हमने आपसे पिछले वीडियो में पूछा था, सवाल था हाल ही में भारतीय मूल की किस सांसद को कांग्रेशनल प्रोग्रेसिव कॉकस की अध्यक्ष के तौर पर चुना गया। आप लोगों ने बहुत सारे मात्रा में जवाब दिए हैं। सही जवाब है प्रमिला जयपाल। आप में से बहुत सारे लोगों ने इसका सही जवाब भी दिया है। तो भारतीय मूल की अमेरिकी सांसद प्रमिला जयपाल को अमेरिकी सांसद संसद के कांग्रेशनल प्रोग्रेसिव कॉकस सीपीसी की अध्यक्ष के तौर पर चुना गया है। सीपीसी अध्यक्ष के तौर पर चुने जाने से जयपाल अमेरिका के में जो है वो एक सौ सत्तरवीं कांग्रेस के सबसे ताकतवर सांसदों में से एक होंगी और अमेरिका में यह पद प्रभावी और अनुभवी सांसद को दिया जाता है। उन्होंने इस अवसर पर कहा कि सीपीसी रंगभेद को ख़त्म करने, गरीबी और असमानता को मिटाने जैसे कामों को प्रमुखता देगा और देश में परिवर्तन लाने का मार्ग प्रशस्त करेगा। अब एक सवाल आपके लिए जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर देना है। सवाल है कि इस राज्य सरकार ने राज्य में शादी समारोह के लिए ऑनलाइन पंजीकरण अनिवार्य कर दिया है। आपके ऑप्शन हैं बिहार, झारखंड, गुजरात या फिर पंजाब। आप अपने जवाब हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर दीजिए। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और देखते रहें JagranJosh डॉट कॉम।